LALU YADAV और NITISH KUMAR को यह पसंद नहीं आया कि उनके साथ के ही दोस्त रामविलास पासवान को प्रधानमंत्री वीपी सिंह ने केंद्रीय मंत्री बना दिया। नीतीश ने LALU YADAV को चिट्ठी लिखकर कहा कि आडवाणी को अरेस्ट करने का कार्यक्रम हम सबने तय किया था, लेकिन बाहर जनसभाओं में पूरा क्रेडिट आप अकेले ले जा रहे हैं। पटना में एक जगह बैठकर लालू पल पल अपने सहयोगियों से पूछते रहे कि आया जी नीतीशवा, पता लगाओ कहां है। साल 2004 में NITISH KUMAR ने राजनीतिक विश्लेषक प्रेम कुमार मणि से कहा कि नरेंद्र मोदी बीजेपी का नया चेहरा है, वो घांची जाति से आता है जो पिछड़ी जाति है, बीजेपी की ब्राह्मण लॉबी उनको बदनाम करने में लगी है। रामविलास पासवान ने कहा कि वे लालू की आरजेडी पार्टी को सरकार बनाने के लिए समर्थन तो दे देंगे, लेकिन आरजेडी को किसी मुस्लिम नेता को BIHAR का मुख्यमंत्री बनाना होगा। लेकिन जैसे ही नीतीश लुधियाना की इस रैली के मंच पर पहुंचते हैं, तुरंत ही नरेंद्र मोदी ने लपक कर NITISH KUMAR का हाथ पकड़ लिया। मोदी ने भाजपा अध्यक्ष गडकरी से कहा कि आप नीतीश को मेरे साथ ऐसा आचरण करने की अनुमति कैसे दे रहे हैं, हमें सरकार से बाहर हो जाना चाहिए। मोदी ने मैथिली और भोजपुरी भाषा के मुहावरों के साथ 45 मिनट भाषण दिया और NITISH KUMAR की छींचा लेदर कर दी। जॉर्ज फर्नांडिस ने इस पत्र में लिखा कि तुमने NITISH KUMAR के बारे में जो कहा था वो सच है, मैं उसको लेकर आया, लेकिन वो मुझे साइडलाइन होते हुए देखता रहा। ये कहानी सिर्फ NITISH KUMAR की नहीं है, बल्कि उन नेताओं की भी है जिन्होंने कपड़ों की तरह विचारधाराएं बदली। एक वक्त था जब NITISH KUMAR और लालू प्रसाद यादव एक दूसरे के दोस्त हुआ करते थे। ये NITISH KUMAR ही थे जो नरेंद्र मोदी के खिलाफ सेक्युलरिज्म की लड़ाई का झंडा लेकर खड़े हो जाते थे
Janata Dal United even threatening to walk out after Nitish Kumar's strong pitch for a secular prime ministerial candidate.
और भाजपा के गठबंधन एनडीए से इस्तीफा तक दे देते हैं। मोदी भाजपा के प्रधानमंत्री उम्मीदवार घोषित ना हो, इसके लिए NITISH KUMAR ने क्या क्या तिकड़म नहीं बढ़ाए। लेकिन वही नीतीश कभी सेक्युलर पार्टियों में घुस जाते हैं, कभी भाजपा की गोद में कूद जाते हैं। इस राजनीतिक चरित्र को जानना बहुत जरूरी है। इस वीडियो में हम NITISH KUMAR की पूरी हिस्ट्री का पोस्टमार्टम करेंगे। 70 के दशक में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के खिलाफ गांधीवादी नेता जयप्रकाश नारायण ने सुप्रसिद्ध आंदोलन किया, जिसका नाम पड़ा जेपी आंदोलन। जेपी आंदोलन को BIHAR आंदोलन या संपूर्ण क्रांति के नाम से भी जाना जाता है।
पूर्व क्रांति के जनक जेपी ने अपने प्रसिद्ध भाषण में कहा कि भ्रष्टाचार मिटाना, बेरोजगारी दूर करना, शिक्षा में क्रांति लाना आदि ऐसी चीजें हैं जो आज की व्यवस्था से पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि वह इस व्यवस्था की ही उपज हैं। वह तभी पूरी हो सकती हैं जब संपूर्ण व्यवस्था बदल दी जाए, और संपूर्ण व्यवस्था के परिवर्तन के लिए क्रांति यानी संपूर्ण क्रांति आवश्यक है।
इंदिरा गांधी की सत्ता के खिलाफ खड़ा हुआ ये आंदोलन इतना लोकप्रिय हुआ कि इसे दबाने के लिए साल 1975 में इंदिरा गांधी को आपातकाल लगाना पड़ा और अंततः साल 1977 में जब आपातकाल हटाया गया तो इंदिरा गांधी के खिलाफ एकजुट होकर चुनाव लड़ने के लिए एक पार्टी का निर्माण किया गया। जयप्रकाश नारायण की निगरानी में छोटी बड़ी सभी विपक्षी पार्टियों ने मिलकर जनता पार्टी नाम से एक बड़ी पार्टी बनाई। साल 1977 के लोकसभा चुनावों में जनता पार्टी इंदिरा गांधी की सरकार को उखाड़ फेंकती है और देश के पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बनते हैं जनता पार्टी के ही नेता मोरारजी देसाई। हालांकि मोरारजी देसाई पहले से ही एक लोकप्रिय नेता थे, लेकिन जेपी आंदोलन ने अन्ना हजारे के आंदोलन की तरह कई बड़े नेता दिए जो बाद में राजनीतिक सीढ़ियों पर काफी आगे तक जाते हैं। जेपी के छात्र आंदोलन से निकले तीन बड़े नेता थे, रामविलास पासवान, LALU YADAV और NITISH KUMAR. एक दौर था जब ये तीनों एक ही पार्टी में थे, लेकिन आगे चलकर तीनों की अलग अलग पार्टियां। साल 1977 में आपातकाल हटने के बाद जब 1977 के BIHAR विधानसभा चुनाव होने जा रहे थे, तब NITISH KUMAR महज 26 साल के थे। जनता पार्टी के टिकट पर NITISH KUMAR नालंदा जिले की हरनौत विधानसभा सीट से चुनाव में उतरते हैं। इस चुनाव में जनता पार्टी को BIHAR की 311 सीटों में से 214 सीटें मिलती हैं, यानी पूर्ण बहुमत मिलता है। इस तरह जनता दल के नेता कर्पूरी ठाकुर BIHAR के नए मुख्यमंत्री बनते हैं। लेकिन कमाल की बात यह रही कि जनता दल की लहर में भी NITISH KUMAR अपना पहला चुनाव हार जाते हैं। कांग्रेस के भोला प्रसाद सिंह ने NITISH KUMAR को हरा दिया। लेकिन साल 1980 के BIHAR विधानसभा चुनावों में NITISH KUMAR ने दोबारा से हरनौत सीट से चुनाव लड़ा। हालांकि इस बार भी वे जनता पार्टी के दूसरे हिस्से जनता दल सेक्युलर के टिकट पर चुनाव लड़े, लेकिन इस बार भी NITISH KUMAR चुनाव हार जाते हैं। पत्रकार संकर्षण ठाकुर की लिखी नीतीश की जीवनी अकेला आदमी के अनुसार NITISH KUMAR दो चुनाव हारने के बाद राजनीति छोड़ने का मन बना रहे थे। यूनिवर्सिटी छोड़े हुए कई साल हो गए थे और अब तक कमाने का जुगाड़ नहीं हुआ था। राजनीति में सत्ता का जो सुख लेने आए थे वो उन्हें नहीं मिल रहा था, इसलिए नीतीश ने राजनीति छोड़कर ठेकेदारी में कमाई करने का मन बना लिया। लेकिन ठेकेदारी की तरफ जाते जाते NITISH KUMAR ने अंततः राजनीति की तरफ पलटी मार ही ली। ये NITISH KUMAR की पहली कामयाब पलटी साबित हुई। साल 1985 के BIHAR विधानसभा चुनाव में नीतीश ने तीसरी बार हरनौत सीट से विधायकी का पर्चा भरा। इस बार नीतीश ने यह पर्चा चौधरी चरण सिंह की पार्टी यानी लोकदल से भरा और अंततः कांग्रेस के ब्रजनंदन सिंह को करीब 21,000 वोटों से हराकर चुनाव जीत लिया। ये पहली बार था जब NITISH KUMAR चुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचते हैं। विधायक बनने के बाद NITISH KUMAR की महत्वाकांक्षाएं और अधिक बढ़ने लगती हैं। इधर केंद्र में राजीव गांधी की सरकार के खिलाफ सत्ता विरोधी लहर चल रही थी। जनता पार्टी के अंदर ही टूट फूट के कारण वीपी सिंह के नेतृत्व में जनता दल का निर्माण होता है। जनता दल में लोकदल और जनता मोर्चा जैसी कई छोटी बड़ी पार्टियां शामिल होती हैं। इसी बीच साल 1989 में लोकसभा का चुनाव आता है। वीपी सिंह के नेतृत्व वाले जनता दल ने राजीव गांधी की कांग्रेस को भारी टक्कर दी। इस चुनाव में कांग्रेस को मात्र 197 सीटें आती हैं, वहीं वीपी सिंह के जनता दल को 143 सीटें हासिल हुई।
ये जनता दल की एक बड़ी जीत थी। इस चुनाव में NITISH KUMAR भी जनता दल के टिकट पर BIHAR की बाढ़ लोकसभा सीट से चुनाव लड़ते हैं और जीतते हैं। 1989 के चुनाव में भाजपा को भी 85 सीटें मिलती हैं। इस तरह वीपी सिंह की अगुवाई में भाजपा जैसी पार्टियों के समर्थन से जनता दल ने जोड़ तोड़ की सरकार बना ली। वीपी सिंह प्रधानमंत्री बने और हरियाणा के चौधरी देवीलाल उप प्रधानमंत्री बनते हैं। इस सरकार में कई और युवा नेताओं को मंत्रिमंडल में जगह मिली, जहां रामविलास पासवान को लेबर और वेलफेयर मिनिस्ट्री दी गई, तो वहीं शरद यादव को फूड और टेक्सटाइल मिनिस्ट्री दी गई। माना जाता है कि ये बात LALU YADAV और NITISH KUMAR को पसंद नहीं आई कि उनके साथ के ही दोस्त यानी उनके साथी रामविलास पासवान को मंत्री बना दिया गया। नीतीश और लालू किसी भी तरह से रामविलास पासवान से कम बड़े नेता नहीं थे। जाहिर है इससे नाराजगी पनपनी ही थी। ये बात खुद LALU YADAV ने कुछ साल पहले एक कार्यक्रम में कही भी। जनता दल की सरकार में खेमेबाजी शुरू हो जाती है। प्रधानमंत्री वीपी सिंह से चंद्रशेखर और उप प्रधानमंत्री देवीलाल की बन नहीं रही थी, इसलिए जनता दल में तीन धड़े बन जाते हैं। नीतीश और लालू दोनों देवीलाल के नजदीक चले जाते हैं। इधर केंद्र में यह सब चल ही रहा था कि 1990 में BIHAR में विधानसभा के चुनाव होते हैं। 324 सीट वाली विधानसभा में जनता दल को 122 सीटें मिलती हैं। वहीं कांग्रेस 71 सीटों पर सिमट कर रह जाती है और भाजपा को मात्र 39 सीटें ही मिलती हैं। स्पष्ट था कि बहुमत किसी के पास नहीं था, लेकिन जनता दल ने कुछ सहयोगियों की मदद से सरकार बनाने की स्थिति में आ गई थी। अब विधायक दल का नेता चुनने की बारी आई। जनता दल के मुखिया यानी वीपी सिंह राम सुंदर दास को मुख्यमंत्री बनाना चाहते थे, लेकिन राम सुंदर दास को विधायकों का समर्थन नहीं था और उनकी जगह विधायकों ने जनता दल के ही नेता लालू प्रसाद यादव को विधायक दल का नेता चुन लिया। क्योंकि लालू प्रसाद यादव की BIHAR में पकड़ भी थी, ऊपर से उन्हें जनता दल के ही देवी लाल गुट का समर्थन प्राप्त था। इस तरह लालू प्रसाद यादव पहली बार BIHAR के मुख्यमंत्री बन जाते हैं। लालू के बाद नीतीश को भी देवीलाल गुट में जाने का फायदा मिला। मई 1990 में वीपी सिंह ने मंत्रिमंडल का विस्तार किया। देवीलाल ने अपनी लिस्ट में NITISH KUMAR का नाम आगे बढ़ा दिया और इस तरह से पहली बार NITISH KUMAR केंद्र में केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री बनते हैं। यहां तक NITISH KUMAR लालू प्रसाद यादव से भाईचारा निभा रहे थे, दोनों साथ थे। लालू को नीतीश का दायां हाथ माना जाता था, लेकिन ये स्थितियां जल्द ही बदलने वाली थी। साल 1990 में बीजेपी नेता लाल कृष्ण आडवाणी राम जन्मभूमि के लिए रथ यात्रा लेकर सोमनाथ से अयोध्या के लिए पहुंचते हैं। अक्टूबर महीने में रथ यात्रा BIHAR में पहुंचती है, लेकिन जैसे ही रथ यात्रा BIHAR के समस्तीपुर में पहुंचती है, आडवाणी को LALU YADAV ने गिरफ्तार करवा लिया। इस घटना से देश की राजनीति में भूचाल आ जाता है। बीजेपी ने केंद्र की जनता दल सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया और सरकार गिर गई। वीपी सिंह के सरकार के साथ ही NITISH KUMAR का मंत्री पद भी चला गया। अब NITISH KUMAR केंद्र की जगह BIHAR की राजनीति में अपना फ्यूचर तलाशने लगते हैं, लेकिन यहां LALU YADAV NITISH KUMAR से काफी आगे जा चुके थे।
आडवाणी की गिरफ्तारी के बाद उनकी प्रसिद्धि और अधिक बढ़ चुकी थी। इस इक्वेशन से NITISH KUMAR थोड़े असहज थे और जल्द ही दोनों का झगड़ा शुरू हो जाता है। NITISH KUMAR को आडवाणी की गिरफ्तारी का क्रेडिट ना मिलने से भी नाराजगी थी। नीतीश ने खुद ही एक पत्र लिखकर LALU YADAV को यह बात कही भी थी। इस पत्र का जिक्र BIHAR के वरिष्ठ पत्रकार श्रीकांत की किताब BIHAR चिट्ठियों की राजनीति में भी मिलता है। इस चिट्ठी में NITISH KUMAR ने LALU YADAV पर कई आरोप लगाए। लिखा कि आपके राज में सामाजिक न्याय महज एक निजी लोकप्रियता प्राप्त करने का एक नारा मात्र रह गया। इसके व्यावहारिक पक्ष में घोर अन्याय और पक्षपात की बू आने लगी है। आगे पत्र में NITISH KUMAR ने लिखा कि आडवाणी जी की गिरफ्तारी कार्यक्रम की रूपरेखा निर्धारित करने और रात भर जगकर उसका कार्यान्वयन हम 2-3 लोगों तक सीमित था, लेकिन BIHAR और BIHAR के बाहर जनसभाओं के माध्यम से या अखबारों के माध्यम से चटपटी भाषा में आप अकेले इसका श्रेय लेते रहे हैं। इस चिट्ठी की भाषा से साफ जाहिर था कि NITISH KUMAR ये जता रहे थे कि रात भर जागकर आडवाणी की गिरफ्तारी के लिए उन्होंने भी मेहनत की और उनका क्रेडिट उन्हें नहीं मिल रहा है। ये पत्र लालू और नीतीश के बीच झगड़े की शुरुआत भर था। आगे दोनों की अदावत और अधिक बढ़ती है। अब दोनों तरफ से जातीय गोलबंदी की तैयारी शुरू हो जाती है। LALU YADAV की BIHAR के यादव वोटों में मजबूत पकड़ थी, लेकिन आडवाणी की गिरफ्तारी के बाद अब वो मुसलमानों में भी लोकप्रिय हो जाते हैं। इसके जवाब में नीतीश ने भी गैर यादव ओबीसी में अपनी पैठ बनाना शुरू कर दिया। मुद्दा आरक्षण का बना। ऐसी खबर फैलाई गई कि कुर्मी और कोयरी जातियों को ओबीसी आरक्षण से बाहर करने की तैयारी हो रही है। इसे लेकर NITISH KUMAR ने कुर्मी कोयरी वोटों को एकजुट करना शुरू कर दिया और लालू के खिलाफ अपनी ताकत की तस्दीक के लिए पहला शक्ति प्रदर्शन किया। ये साल 1994 का वक्त था। BIHAR में राजनीतिक शक्ति का पैमाना पटना के गांधी मैदान में रैली की भीड़ से तय होता है। 12 फरवरी 1994 के दिन पटना के गांधी मैदान में लालू के खिलाफ शक्ति प्रदर्शन के लिए कुर्मी चेतना रैली रखी जाती है। इस रैली में सतीश कुमार, भोलानाथ सिंह, ब्रह्मानंद मंडल जैसे नेता शामिल हुए। कयास इस बात पर लगाए जा रहे थे कि NITISH KUMAR इस रैली में शामिल होते हैं या नहीं। चूंकि रैली लालू प्रसाद यादव की जनता दल सरकार के खिलाफ थी और उस वक्त NITISH KUMAR खुद जनता दल में ही थे, इसलिए ये देखना था कि क्या वो खुले तौर पर लालू के खिलाफ बगावत करते हैं या नहीं। पत्रकार संकर्षण ठाकुर अपनी किताब the brothers Bihari में इस रैली का जिक्र करते हैं। इस किताब के मुताबिक रैली से पहले लालू ने नीतीश को एक संदेश भिजवाया कि यदि वह रैली में गए तो उनके इस कृत्य को एक विद्रोह समझा जाएगा। लालू प्रसाद यादव का तर्क था कि वह रैली उनकी सरकार के विरुद्ध एक षड्यंत्र है, इसलिए लालू प्रसाद यादव ने रैली में जाने को विश्वासघात जैसा बताया। पटना में एक जगह बैठकर लालू पल पल अपने सहयोगियों से पूछते रहे कि आया जी नीतीशवा पता लगाओ कहाँ है। रैली में इस बात का इंतजार होता रहा कि नीतीश आएंगे या नहीं। इन तमाम कयासों के बीच NITISH KUMAR इस रैली में शामिल होने के लिए पहुंच जाते हैं और खुले तौर पर लालू को गांधी मैदान से ललकारने लगते हैं। नीतीश ने अपने भाषण में कहा, भीख नहीं हिस्सेदारी चाहिए। जो सरकार हमारे हितों को नजरअंदाज करती है वो सरकार सत्ता में नहीं रह सकती। पटना की ये कुर्मी चेतना रैली नीतीश की प्लानिंग का पहला पड़ाव थी। अब वो अलग पार्टी बनाने की प्लानिंग में लग जाते हैं, लेकिन समस्या ये थी कि अभी उनका कद उतना बड़ा नहीं था, इसलिए नीतीश ने बड़े कद वाले समाजवादी नेता जॉर्ज फर्नांडिस को साथ में ले लिया। इस तरह पटना रैली के 8 महीने के बाद NITISH KUMAR ने एक अलग पार्टी का ऐलान कर दिया और इस पार्टी का नाम रखा गया समता पार्टी। समता पार्टी गैर यादव, ओबीसी और सवर्ण वोटों की गोलबंदी का एक फॉर्मूला था। इस बीच साल 1995 के BIHAR विधानसभा चुनाव आते हैं। समता पार्टी ने अन्य वाम दलों के साथ मिलकर ये चुनाव लड़ा, लेकिन बहुत कामयाबी हाथ नहीं लगी। 1995 के BIHAR विधानसभा चुनाव ने LALU YADAV के नेतृत्व पर ठप्पा लगा दिया। जनता दल को इस चुनाव में 122 सीटों की जगह 167 सीटें हासिल होती हैं, जबकि 324 विधानसभा सीट वाली BIHAR विधानसभा में पूर्ण बहुमत के लिए मात्र 162 सीटें ही चाहिए थी। इस चुनाव में कांग्रेस पिछली बार मिली 71 सीटों से भी गिरकर 29 सीटों पर आकर सिमट जाती है। वहीं भाजपा 39 सीटों से 41 सीटों पर पहुंच जाती है। इस चुनाव में नीतीश की समता पार्टी को मात्र 7 सीटें मिलती हैं। ये चुनाव BIHAR की राजनीति में एक तरह से अगड़ा बनाम पिछड़ा की लड़ाई का पहला चुनाव था। इस चुनाव के बाद सवर्ण जातियां BIHAR की राजनीति में नेपथ्य में चली जाती हैं। पूर्ण बहुमत की पार्टी जनता दल के नेता होने के नाते लालू प्रसाद यादव एक बार फिर BIHAR के मुख्यमंत्री बनाए जाते हैं। नीतीश कांग्रेस के पास जा नहीं सकते थे क्योंकि उस वक्त उनकी राजनीति कांग्रेस के ही खिलाफ थी। जनता दल में लालू प्रसाद यादव ने उनका गणित पहले ही खराब कर दिया था। इस तरह अब नीतीश को बीजेपी में भविष्य नजर आने लगा। जिस आडवाणी की गिरफ्तारी के लिए NITISH KUMAR लालू से क्रेडिट मांग रहे थे, उनकी पार्टी से गठबंधन में अब नीतीश को कोई परहेज नहीं था। ये NITISH KUMAR का पहला अवसरवाद था या पहली पलटी थी। साल 1996 में नीतीश की पार्टी ने बीजेपी से गठबंधन कर लिया। इधर साल 1998 में फिर से लोकसभा चुनाव होते हैं। इस चुनाव में भाजपा एक बड़ी पार्टी बनकर उभरती है। अकेली भाजपा को 182 सीटें मिलती हैं और कांग्रेस मात्र 141 सीटों पर सिमट कर रह जाती है। इस तरह अन्य पार्टियों के समर्थन से वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री बन जाते हैं। इन लोकसभा चुनावों में NITISH KUMAR भी चौथी बार सांसद चुने गए। भाजपा से गठबंधन के बदले में नीतीश को रेल मिनिस्टर बना दिया जाता है। हालांकि अल्पमत के कारण जल्द ही वाजपेयी को इस्तीफा देना पड़ा और देश में दोबारा 1999 के लोकसभा चुनावों का ऐलान होता है।
इस बार भी भाजपा को 182 सीटें ही मिलती हैं, लेकिन इस बार भाजपा के गठबंधन को यानी एनडीए को अच्छी खासी सीटें मिलती हैं। एक बार फिर वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री बनते हैं। चूंकि NITISH KUMAR भी पांचवी बार सांसद चुनकर आए थे, इसलिए इस बार NITISH KUMAR को कृषि मंत्रालय दे दिया गया। लेकिन नीतीश के भाग्य का सितारा बदलने वाला था। इधर BIHAR में साल 2000 के BIHAR विधानसभा चुनाव हुए और इस चुनाव में जनता दल से अलग होकर बनाई गई लालू प्रसाद यादव की नई पार्टी यानी आरजेडी को 124 सीटें मिलती हैं। वहीं भाजपा को 67 सीटें मिली और नीतीश की समता पार्टी को 34 सीटें मिलती हैं। कांग्रेस को 23 सीटें मिलती हैं। यानी किसी भी पार्टी या किसी भी गठबंधन को भी स्पष्ट बहुमत नहीं मिला। भाजपा के समर्थन से 3 मार्च 2000 के दिन NITISH KUMAR ने पहली बार BIHAR के मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली। लेकिन ये सरकार 7 दिन में ही गिर जाती है, क्योंकि भाजपा और नीतीश की समता पार्टी दोनों ही मिलकर बहुमत का जुगाड़ नहीं कर सकी। नीतीश को इस्तीफा देना पड़ता है। इस तरह लालू प्रसाद यादव की पत्नी राबड़ी देवी BIHAR की मुख्यमंत्री बन जाती हैं। एक बार फिर नीतीश को फिर से केंद्र की राजनीति में आना पड़ा। वाजपेयी ने उन्हें अपनी सरकार में रेल मंत्री बना दिया। इसी बीच साल 2002 के फरवरी महीने में गोधरा कांड होता है। उसके बाद गुजरात में दंगे भड़क जाते हैं। माना जाता है इन दंगों में 2000 से भी अधिक लोग मारे गए, जिनमें अधिकतर मुसलमान थे। गुजरात दंगों के कारण गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी पर खूब सवाल उठते हैं। उस वक्त के प्रधानमंत्री वाजपेयी ने भी मोदी को राजधर्म निभाने के लिए कहा, लेकिन नीतीश की जुबान से कुछ नहीं निकलता। उनका सेकुलरिज्म तब अंकुरित भी नहीं हो पाया, जमीन के अंदर ही रहा। वहीं BIHAR के ही नेता रामविलास पासवान ने वाजपेयी सरकार से गुजरात दंगों के विरोध में अपने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। वो अवसर नीतीश के लिए सेकुलर होने का नहीं था। शायद उन्हें सेकुलर होने से कुछ मिल नहीं रहा था, इसलिए जो आदमी साल 2009 में नरेंद्र मोदी के साथ फोटो भी नहीं खिंचवाना चाहता था, उसने गुजरात दंगों के वक्त कुछ नहीं बोला। बोलना छोड़िए, गुजरात दंगों को कुछ महीने भी नहीं बीते थे कि NITISH KUMAR ने गुजरात में जाकर नरेंद्र मोदी के साथ रेल मंत्री के रूप में मंच भी शेयर किया था। नीतीश आगे के भी कुछ साल तक मोदी का पूरा सपोर्ट करते हैं। साल 2004 के लोकसभा चुनाव में BIHAR समेत पूरे देश में भाजपा और उसके गठबंधन एनडीए का प्रदर्शन खराब रहता है। कांग्रेस की अगुवाई में यूपीए की सरकार बनती है। अब कई बीजेपी नेता और उसके सहयोगी दल दबी जुबान में भाजपा की इस हार के लिए गुजरात के दंगों और नरेंद्र मोदी को जिम्मेदार बताने लगते हैं। लेकिन NITISH KUMAR अपनी निजी बैठकों में मोदी की तारीफ ही कर रहे थे। इस बारे में राजनीतिक विश्लेषक प्रेम कुमार मणि के हवाले से the wire में एक वाकया छपा था। प्रेम कुमार मणि बताते हैं कि साल 2004 में NITISH KUMAR ने उनसे कहा कि नरेंद्र मोदी बीजेपी का नया चेहरा है, वह अति पिछड़े वर्ग से आते हैं, वो घांची हैं जो बहुत कम संख्या में पिछड़ी जाती है। बीजेपी की ब्राह्मण लॉबी उनको बदनाम करने में लगी है, वाजपेयी भी इसमें लग गए हैं। मोदी डायनामिक आदमी हैं और आप उनसे एक बार मिलो तो आप उनके मुरीद हो जाओगे। वो बेहद साधारण और परिश्रमी हैं।
इतनी तारीफ नरेंद्र मोदी के लिए NITISH KUMAR के मुंह से, सिर्फ तारीफ ही नहीं, वो वाजपेयी पर मोदी को बदनाम करने का इल्जाम भी लगा रहे हैं। लेकिन सवाल यह है कि नीतीश ने सेक्युलर होने का मुखौटा कब पहना और क्यों पहना? क्या कारण रहा कि नीतीश न केवल नरेंद्र मोदी के खिलाफ लड़ने लगते हैं बल्कि खुद को सेक्युलरों का मसीहा और सबसे बड़ा सेनापति भी घोषित करने लगते हैं? इसके पीछे कारण था साल 2005 के BIHAR विधानसभा चुनाव। साल 2005 में BIHAR में विधानसभा का चुनाव होता है। ये साल BIHAR की राजनीति में एक नए युग की शुरुआत करने जा रहा था। साल 2005 में विधानसभा के दो बार चुनाव हुए, एक बार फरवरी में और एक बार अक्टूबर में। फरवरी में हुए चुनाव में राजद पार्टी को भारी नुकसान हुआ। इस चुनाव में लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी 124 सीटों से घटकर 75 पर पहुंच जाती है। वहीं JDU यानी NITISH KUMAR की पार्टी 21 सीटों से सीधे 55 पर पहुंच जाती है। वहीं भाजपा को मात्र 37 सीटें मिलती हैं। लेकिन सबसे चौंकाने वाले नतीजे रहे रामविलास पासवान की पार्टी यानी एलजेपी लोक जनशक्ति पार्टी के। एलजेपी जनता दल में से ही टूटकर साल 2000 में बनी थी। साल 2005 के चुनावों में एलजेपी को 29 सीटें मिलती हैं। साफ था कि ना लालू को, ना नीतीश को, ना भाजपा को, ना कांग्रेस को बहुमत मिला। इस चुनाव में एलजेपी के रामविलास पासवान किंग मेकर बनकर उभरे। लालू प्रसाद यादव की तरफ से रामविलास पासवान से बात की गई, क्योंकि अगर पासवान लालू प्रसाद यादव का समर्थन कर देते तो कांग्रेस और अन्य वामपंथी पार्टियों की मदद से लालू प्रसाद यादव एक बार फिर सरकार बना लेते। लेकिन पासवान ने एक कला खेल दी। पासवान ने कहा कि वे राजद को समर्थन तो देंगे, लेकिन राजद को किसी मुस्लिम को BIHAR का मुख्यमंत्री बनाना होगा। इस प्रस्ताव ने लालू प्रसाद यादव को संकट में डाल दिया, क्योंकि MY यानी मुस्लिम यादव गठजोड़ के चलते हुए मुस्लिम उनके खास वोटर थे। इस प्रस्ताव को हां कहना और ना कहना दोनों ही राजद के लिए चुनौतीपूर्ण था। अंततः पासवान के इस प्रस्ताव को राजद पार्टी ने यानी लालू प्रसाद यादव ने नकार दिया। सरकार बनती ना देख एलजेपी के बहुत से विधायक NITISH KUMAR के संपर्क में आने लगते हैं। BIHAR में राजनीतिक अस्थिरता ने हॉर्स ट्रेडिंग की स्थिति पैदा कर दी, यानी विधायकों की खरीद फरोख्त शुरू हो गई। उस वक्त सरदार बूटा सिंह BIHAR के राज्यपाल थे। बूटा सिंह ने किसी भी पार्टी या गठबंधन को सरकार बनाने की स्थिति में ना देख BIHAR में राष्ट्रपति शासन लागू करने की सिफारिश कर दी। अब BIHAR में दोबारा विधानसभा चुनाव होने तय हो गए। मुस्लिम नेता को मुख्यमंत्री बनाने की पासवान की बात ना मानने का खामियाजा लालू प्रसाद यादव को भुगतना पड़ा, क्योंकि आने वाले चुनावों के परिणाम कुछ भयंकर आने वाले थे। अक्टूबर 2005 में दोबारा हुए BIHAR विधानसभा चुनावों में NITISH KUMAR की पार्टी JDU सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरती है। NITISH KUMAR की पार्टी JDU को पिछले चुनाव में मिली 55 सीटों के बजाय 88 सीटें मिलती हैं, यानी 6-7 महीने के गैप में ही 33 सीटों का इजाफा हुआ। वहीं भाजपा भी 37 सीटों से सीधे उठकर 55 सीटों पर पहुंच जाती है। लेकिन लालू प्रसाद यादव की पार्टी जो फरवरी के चुनावों में नुकसान खाकर मात्र 75 सीटों पर सिमट कर रह गई थी, वो अब अक्टूबर चुनावों में मात्र 54 सीटों वाली पार्टी बनकर रह गई। इस तरह 243 सीटों वाली BIHAR विधानसभा में एनडीए को यानी नीतीश और भाजपा वाले गठबंधन को स्पष्ट बहुमत मिल गया और NITISH KUMAR BIHAR के मुख्यमंत्री बन गए। और यहां से लालू प्रसाद यादव की पार्टी का राजनीतिक गणित खराब होता चला जाता है और NITISH KUMAR का सितारा बुलंद होता है। इस चुनाव से तय था कि एक बड़ा मुस्लिम वोट लालू प्रसाद यादव से शिफ्ट होकर NITISH KUMAR की तरफ शिफ्ट हुआ है। नीतीश जानते थे कि आगे लंबे समय तक BIHAR की सत्ता में बने रहने के लिए उन्हें अपनी कुर्मी जाति के अलावा भी अन्य जातियों और समुदायों के वोट बैंक भी चाहिए और खासकर मुस्लिम वोट बहुत जरूरी थे। BIHAR में मुस्लिमों की जनसंख्या 16 से 18% के बीच मानी जाती है। वैसे में मुस्लिम समुदाय जिस भी जाति या समुदाय के साथ चला जाए उसकी सरकार लगभग तय है। इसलिए नीतीश ने अब धर्मनिरपेक्षता का छद्म आडंबर पहनना शुरू कर दिया। अब वो सेक्युलर दिखने के लिए कोई भी अवसर नहीं छोड़ते। लेकिन दिक्कत ये थी कि उनकी पार्टी JDU BIHAR में भाजपा के साथ गठबंधन में थी, इसलिए नीतीश ने बीच का रास्ता तलाशा और वो रास्ता था नरेंद्र मोदी को BIHAR से दूर रखना और अरुण जेटली के माध्यम से भाजपा से संबंध बनाए रखना। NITISH KUMAR के अरुण जेटली से बेहद अच्छे संबंध थे। जब भी वे दिल्ली दौरे पर जाते तो अक्सर जेटली के साथ ही डिनर किया करते थे। इधर BIHAR में भी नीतीश के भाजपा नेता सुशील मोदी के साथ अच्छे संबंध थे, इसलिए नीतीश को दूर गुजरात वाले मोदी की जरूरत नहीं पड़ी। न उस वक्त मोदी भाजपा में इतने बड़े नेता थे। उस वक्त आडवाणी, वाजपेयी और राजनाथ, सुषमा स्वराज और नितिन गडकरी का दौर था। इसलिए नीतीश ने मोदी से दूरी बनाकर खुद को समाजवादी, सेक्युलर और ईमानदार साबित करने की कोशिश की, लेकिन बीच बीच में खेल बिगड़ता भी रहा। कुछ ऐसा ही हुआ साल 2009 में। साल 2009 में एक बार फिर लोकसभा चुनाव होने जा रहे थे। इस बार भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए गठबंधन के उम्मीदवार बने आडवाणी। एनडीए के शक्ति प्रदर्शन के लिए लालकृष्ण आडवाणी के नेतृत्व में लुधियाना में संयुक्त रैली का आयोजन किया गया, लेकिन एनडीए गठबंधन का पार्ट होते हुए भी नीतीश इस रैली में जाने के लिए इच्छुक नहीं थे। नीतीश को लगता था कि वहां पर नरेंद्र मोदी भी मौजूद होंगे, लेकिन अरुण जेटली ने नीतीश को विश्वास दिलाया कि यह आडवाणी जी का व्यक्तिगत निमंत्रण है और वहां उनकी उपस्थिति जरूरी है। नीतीश आडवाणी का समर्थन और सम्मान दोनों करते थे, इसलिए इस रैली में जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही नीतीश लुधियाना की इस रैली के मंच पर पहुंचते हैं, तुरंत ही नरेंद्र मोदी NITISH KUMAR का अभिवादन करने के लिए लपकते हैं और उनका हाथ पकड़कर अपने हाथ में ले लेते हैं। राजदीप की 2014 चुनावों पर लिखी किताब के अनुसार यह मुश्किल से 10 सेकंड का ही दृश्य था, लेकिन न्यूज चैनलों को यह दृश्य दिखाने और प्रेस फोटोग्राफरों को फोटो लेने का बहुप्रतीक्षित मौका मिल गया, जो अगले दिन समाचार पत्रों के पहले पन्ने पर छपी। नीतीश बहुत लाल पीले हुए। उन्होंने अपने सहयोगियों से कहा कि मोदी द्वारा लुधियाना में हाथ पकड़ने वाली घटना उनके साथ विश्वासघात थी। नीतीश ने बाद में जेटली से कहा कि आपने अपना वायदा नहीं निभाया। भाजपा नेता अरुण जेटली ने जोर देकर कहा कि यह जानबूझकर किया हुआ कृत्य नहीं था, लेकिन 2 साल बाद जून 2010 में मोदी ने जानबूझकर नीतीश को उकसाने के इरादे से ऐसा ही कुछ किया।
दरअसल पटना शहर में भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग होने जा रही थी। इस बड़ी मीटिंग से पहले की शाम पटना शहर के महत्वपूर्ण स्थानों पर मोदी के बड़े बड़े पोस्टर लगाए जाते हैं, जिसमें BIHAR की नदी कोसी में आई बाढ़ के पीड़ितों के लिए उनके यानी मोदी के योगदान का आभार व्यक्त किया गया था। दरअसल गुजरात सरकार ने बाढ़ पीड़ितों के लिए 5 करोड़ रुपए दान दिए थे। ये पोस्टर भाजपा के स्थानीय नेताओं ने प्रायोजित किए थे। नीतीश उस वक्त पटना के बाहर यात्रा कर रहे थे। नीतीश ने इस कार्यकारिणी के लिए पटना में एकत्र हुए भाजपा के वरिष्ठ नेताओं को अपने यहां पर रात्रि भोज पर आमंत्रित किया। रात्रि भोजन का शानदार बंदोबस्त किया गया और इसके लिए स्थानीय 5 सितारा होटलों को नाना प्रकार के व्यंजन परोसने का ऑर्डर दिया गया। लेकिन जब NITISH KUMAR पटना लौटते हैं तो उन्होंने समाचार पत्रों में जो कुछ देखा उसे देखकर वे सन्न रह जाते हैं। समाचार पत्रों में गुजरात के मुख्यमंत्री का BIHAR की जनता के लिए दिए गए महादान के पूरे पन्ने पर विज्ञापन थे। इसके साथ में लुधियाना में नीतीश और मोदी के एक दूसरे का हाथ थामने वाली तस्वीर भी थी। यह देखकर NITISH KUMAR अपना आपा खो बैठते हैं। राजदीप सरदेसाई की किताब के अनुसार नीतीश को लगा कि मोदी ने जानबूझकर उन्हें अपमानित करने के लिए इस धर्मार्थ कार्य का प्रचार किया है। इसके साथ ही NITISH KUMAR ने रात्रि भोज रद्द कर दिया। नीतीश सरकार ने भाजपा की कार्यकारिणी की बैठक से किनारा कर लिया। नीतीश ने अपने एक सहयोगी से कहा कि हम उनके बगैर भी चल सकते हैं। नीतीश के इस व्यवहार से मोदी भी गुस्सा थे। मोदी ने भाजपा अध्यक्ष गडकरी से कहा, आप नीतीश को मेरे साथ ऐसा आचरण करने की अनुमति कैसे दे रहे हैं? हमें सरकार से बाहर हो जाना चाहिए। नीतीश के आत्मकथा लिखने वाले पत्रकार संकर्षण ठाकुर के अनुसार यह वह दिन था जब नीतीश और मोदी की लड़ाई ने व्यक्तिगत स्तर पर एक भद्दी शक्ल ले ली और अब यह विचारधारा तक सीमित नहीं रह गई थी। साल 2010 में फिर से BIHAR विधानसभा के चुनाव होते हैं। एक बार फिर JDU की जीत हुई और NITISH KUMAR फिर से BIHAR के मुख्यमंत्री बन जाते हैं। नीतीश को मुस्लिम वोटों की महत्ता समझ आ गई थी। उन्हें सेक्युलरिज्म वाकई काम की चीज लगने लगी। साल 2010 और 11 आते आते देश में कांग्रेस के खिलाफ माहौल बनने लगता है। कांग्रेस पर लगे घोटालों के आरोपों और काले धन के खिलाफ चल रहे आंदोलनों के बीच नरेंद्र मोदी की विकास पुरुष वाली छवि का निर्माण किया जाता है। गुजरात मॉडल की चर्चाएं होने लगती हैं। हिंदूवादी भाजपा समर्थकों में नरेंद्र मोदी की डिमांड बढ़ने लगती है। लेकिन भाजपा के शीर्ष नेताओं में ही एक ऐसा वर्ग था जो नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री उम्मीदवार की तरह नहीं देखना चाहता था। ऊपर से नरेंद्र मोदी के उम्मीदवार बनने का मतलब था भाजपा को गठबंधन की स्थिति में सेक्युलर पार्टियों का समर्थन न मिलना। इससे एनडीए गठबंधन के कुछ नेताओं को यह भी उम्मीद थी कि अगर साल 2014 में भाजपा को बहुमत नहीं मिलता तो अन्य पार्टियां नरेंद्र मोदी को समर्थन देंगी ही नहीं। ऐसी स्थिति में उन्हें अन्य पार्टियों से समर्थन मिल सकता है और वे प्रधानमंत्री बन सकते हैं। NITISH KUMAR भी इस तरह के गुणागणित में ही लगे हुए थे। क्या पता कि उनका सितारा भी बुलंद हो जाए। इकोनॉमिक टाइम्स अखबार को दिए गए एक इंटरव्यू में NITISH KUMAR ने कहा कि प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार की पृष्ठभूमि सेक्युलर होनी चाहिए। इसे निश्चित था कि NITISH KUMAR पूरी तरह से मोदी विरोधी एजेंडा फिर से तैयार करने के लिए कटिबद्ध थे। अंतर सिर्फ इतना ही था कि इस बार भाजपा उनके आगे झुकने को तैयार नहीं थी। साल 2012 आते आते ही नरेंद्र मोदी भाजपा समर्थकों में बहुत ज्यादा लोकप्रिय हो चुके थे। साल 2013 में जब गुजरात विधानसभा चुनाव हुए तो एक बार फिर मोदी ने ये चुनाव जीतकर साबित कर दिया कि वे राजनीतिक तौर पर काबिल हैं। अब मोदी भाजपा में एक बड़े हीरो की तरह स्थापित होने लगते हैं। लगने लगा कि जल्द ही भाजपा प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में नरेंद्र मोदी का नाम तय करने जा रही है। नीतीश ने इस मसले पर स्थिति स्पष्ट करने के इरादे से भाजपा के राष्ट्रीय नेतृत्व से मुलाकात करने का फैसला किया। नीतीश की चिंता पर आडवाणी ने उन्हें भरोसा दिलाया कि ऐसा कोई निर्णय अभी नहीं लिया गया है, परंतु जब वह हमेशा की तरह जेटली के घर रात्रि भोज पर गए तो उन्हें वहां कुछ अजीब सा महसूस हुआ। पत्रकार राजदीप सरदेसाई के अनुसार नीतीश ने मुझसे कहा कि मैंने कई बार उनको पूछा पर सीधा जवाब नहीं मिला। 16 जून 2013 के दिन JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद यादव और मुख्यमंत्री NITISH KUMAR ने पटना में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें शरद यादव ने एनडीए छोड़ने का ऐलान कर दिया, साथ ही एनडीए के संयोजक पद से भी इस्तीफा दे दिया। एनडीए छोड़ने का कारण बताते हुए पत्रकार राजदीप सरदेसाई के अनुसार नीतीश ने मुझसे कहा, मैंने कई बार उनको पूछा पर सीधा जवाब नहीं मिला। 16 जून 2013 के दिन JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद यादव और मुख्यमंत्री NITISH KUMAR ने पटना में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें शरद यादव ने एनडीए छोड़ने का ऐलान कर दिया, साथ ही एनडीए के संयोजक पद से भी इस्तीफा दे दिया।
उनका रास्ता और हमारा रास्ता अलग हो, इसलिए आज जो है वो गठबंधन एक तरह से कहना है JDU उससे बाहर आ गया।
एनडीए छोड़ने के कारण बताते हुए NITISH KUMAR ने कहा कि वो अपने बुनियादी सिद्धांतों से समझौता नहीं कर सकते। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में नीतीश ने जाहिर नहीं किया कि वो नरेंद्र मोदी के कारण एनडीए छोड़ रहे हैं, लेकिन मूल कारण वही था। चूंकि नीतीश BIHAR में भाजपा की मदद से सरकार चला रहे थे, इसलिए उन्हें अब दोबारा बहुमत साबित करना था। लेकिन इस बार कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियों के समर्थन से नीतीश को बहुमत मिल जाता है और बीजेपी BIHAR की राजनीति से विपक्ष में आ जाती है। इस बीच सितंबर 2013 में नरेंद्र मोदी को बीजेपी ने औपचारिक रूप से अपना प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित कर दिया। नरेंद्र मोदी देश भर में रैलियां करने लगते हैं। 23 अक्टूबर 2013 के दिन नरेंद्र मोदी ने पटना के गांधी मैदान में एक बड़ी रैली का ऐलान कर दिया। इस रैली का नाम था हुंकार रैली।
विश्वासघात है, ये विश्वासघात करने वालों को सजा दोगे, ये विश्वासघात करने वालों को सजा दोगे, ये विश्वासघात वालों को उखाड़ के फेंक दोगे।
इस रैली में बड़े बड़े पत्रकार दिल्ली से BIHAR निर्यात किए जाते हैं। पूरे पटना को मोदी के पोस्टरों से पाट दिया जाता है। अब तक मोदी को BIHAR से दूर रखा जा रहा था। कारण यह था कि नीतीश खुद को सेक्युलर दिखाना चाहते थे, लेकिन अब नरेंद्र मोदी की इस रैली को दुश्मन के घर में चुनौती देने की तरह देखा जा रहा था। नीतीश खुद को मोदी के विकल्प के रूप में पेश कर रहे थे।
साल 2014 के लोकसभा चुनावों पर लिखी अपनी एक किताब में वरिष्ठ पत्रकार राजदीप सरदेसाई लिखते हैं, मोदी ने स्थानीय मैथिली और भोजपुरी मुहावरों के साथ 45 मिनट तक भाषण दिया और इस दौरान नीतीश सरकार की छींचा लेदर कर दी और मुख्यमंत्री को मौका परस्त और बगुला भगत तक करार दिया। उन्होंने काफी आक्रामक अंदाज में कहा कि NITISH KUMAR ने BIHAR की जनता से विश्वासघात किया है। उन्होंने जयप्रकाश नारायण और राम मनोहर लोहिया के साथ भी विश्वासघात किया है। ऐसे व्यक्ति पर कोई कैसे भरोसा कर सकता है? अपनी किताब 2014 चुनाव जिसने भारत को बदल दिया में राजदीप सरदेसाई लिखते हैं कि कुछ साल पहले एक रात्रि भोज पर मैंने नीतीश से पूछा कि मोदी के बारे में ऐसा क्या था कि वह इतना आहत हो गए। इस पर नीतीश ने जवाब दिया कि इससे किसी व्यक्ति को मत जोड़िए, यह किसी व्यक्ति विशेष नहीं बल्कि एक विचारधारा की लड़ाई है। यह देश सेकुलर है और सेकुलर रहेगा, कुछ लोगों को यह पता होना चाहिए। नीतीश भले ही भाजपा के एनडीए गठबंधन से अलग हो गए, लेकिन मोदी लहर में भाजपा को उनके जाने से बिल्कुल प्रभाव नहीं पड़ा, बल्कि नरेंद्र मोदी की बदौलत भाजपा जबरदस्त बहुमत के साथ केंद्र की सत्ता में आती है। साल 2014 के लोकसभा चुनाव में BIHAR में नीतीश की पार्टी का सूफड़ा साफ हो जाता है। साल 2009 में बीजेपी के साथ चुनाव लड़ने पर जिस JDU पार्टी को BIHAR की 40 लोकसभा सीटों में से 20 सीटें मिली, उसे ही साल 2014 में 40 सीटों में से मात्र 2 सीटें मिल पाती हैं। वहीं अकेले BIHAR में ही बीजेपी की 22 सीटों के साथ एनडीए गठबंधन को 31 सीटें मिलती हैं। नीतीश को लग चुका था कि अब दाव उल्टा पड़ चुका है, इसलिए नीतीश ने अब एक नया खेल रचा। BIHAR लोकसभा चुनाव में हार की जिम्मेदारी लेते हुए NITISH KUMAR ने BIHAR के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। ये इस्तीफा नीतीश ने लोकसभा चुनाव की हार से आहत होकर नैतिक आधार पर नहीं दिया था, बल्कि बस अपनी खोई हुई जमीन को फिर से हासिल करने की एक धूर्ततापूर्ण चाल थी। नीतीश ने महादलित समुदाय से आने वाले मुसहर जाति के जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बना दिया। मुख्यमंत्री बनाए जाने से पहले BIHAR की राजनीति में मांझी का कोई बड़ा नाम नहीं था, कोई बड़ा कद नहीं था, बहुत अधिक लोग उन्हें नहीं जानते थे। नीतीश ने एक कमजोर नेता को इसलिए भी चुना ताकि वो कंट्रोल में उनके पास ही रहे, लेकिन मुख्यमंत्री बनने के कुछ महीनों के बाद ही मांझी ने नीतीश के ऑर्डर लेना बंद कर दिया। नीतीश के लिए ये दाव उल्टा पड़ जाता है। बड़ी मुश्किल से NITISH KUMAR ने मांझी को हटाया और दोबारा खुद मुख्यमंत्री बन गए। इन सब के बाद साल 2015 का विधानसभा चुनाव आ जाता है। लोकसभा के घटनाक्रम से नीतीश को आभास था कि वो अब अकेले चुनाव लड़ेंगे तो मुख्यमंत्री नहीं बन सकेंगे, इसलिए अब नीतीश की अवसरवादी राजनीति को एक और नए साथी की जरूरत थी। उनको अपने बड़े भैया लालू प्रसाद यादव की 20 साल बाद जरूरत महसूस हुई। नीतीश एक बार फिर लालू प्रसाद यादव से गलबहियां करने लगते हैं। एक बार फिर नीतीश की JDU ने लालू प्रसाद यादव की आरजेडी और कांग्रेस के साथ हाथ मिलाकर महागठबंधन का निर्माण किया। इस चुनाव में लालू प्रसाद यादव की पार्टी 22 सीटों से सीधे 80 सीटों पर जीत दर्ज करवाने में सफल रही। वहीं नीतीश की JDU को मात्र 75 सीटें मिली और भाजपा भी 91 सीटों से गिरकर 53 सीटों पर सिमट कर रह जाती है। इस चुनाव में सबसे अधिक फायदा हुआ कांग्रेस को। कांग्रेस 4 सीटों से सीधे 27 सीटों पर पहुंच जाती है। इस तरह नीतीश के JDU, लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी और कांग्रेस के महागठबंधन को स्पष्ट बहुमत मिला और एक बार फिर NITISH KUMAR BIHAR के मुख्यमंत्री बन जाते हैं। लेकिन इसके करीब 2.5 साल बाद साल 2017 में NITISH KUMAR ने एक बार फिर पलटी मार ली। अब उन्हें महागठबंधन में ही खामियां नजर आने लगती हैं। डिप्टी CM TEJASHVI YADAV पर कथित आईआरसीटीसी घोटाले में आरोप लगने लगे, जिसके बाद NITISH KUMAR की अंतरात्मा फिर जाग जाती है और अपनी अंतरात्मा की आवाज को सुनते हुए उन्होंने महागठबंधन को खत्म कर दिया और सीएम पद से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने के तुरंत बाद NITISH KUMAR भाजपा के गठबंधन एनडीए में चले जाते हैं और बीजेपी के साथ गठबंधन से BIHAR में सरकार बना लेते हैं।
तो सबसे बड़ी खबर आज की, BIHAR में एक बार फिर बीजेपी और JDU की सरकार बनने जा रही है। NITISH KUMAR फिर मुख्यमंत्री बनेंगे। NITISH KUMAR आज रात ही गवर्नर के पास सरकार बनाने का दावा भी पेश करेंगे। पटना में मुख्यमंत्री आवास पर बीजेपी और JDU की बैठक होने जा रही है। बीजेपी के विधायक मुख्यमंत्री आवास पहुंचने लगे हैं। इस बैठक में NITISH KUMAR को संयुक्त रूप से नेता चुना जाएगा।
ये सरकार ऐसे ही शांति से चलती रहती है। साल 2020 में एक बार फिर विधानसभा का चुनाव आता है। नीतीश और बीजेपी ने मिलकर चुनाव लड़ा। अब BIHAR में बीजेपी की स्थिति नीतीश के मुकाबले बेहतर होती जा रही थी। बीजेपी का ग्राफ ऊपर जा रहा था और नीतीश का नीचे। चुनाव में नीतीश की पार्टी JDU को मात्र 43 सीटें मिली, जबकि बीजेपी को 74 सीटें मिली। बीजेपी की ज्यादा सीटें होने के बावजूद NITISH KUMAR ही मुख्यमंत्री बने। लेकिन 2 साल बाद NITISH KUMAR ने फिर पलटी मारी। नीतीश ने बयान दिया कि अब वो मर जाएंगे लेकिन एनडीए में नहीं जाएंगे, यानी बीजेपी में नहीं जाएंगे।
मर जाना कबूल है, उनके साथ जाना हमको कभी कबूल नहीं है। ये अच्छी तरह जान लीजिए, समझ लीजिए, सब बोगस बात है। काहे के लिए बोल रहा है?
इधर भाजपा नेता और गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि अब NITISH KUMAR के लिए एनडीए के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो गए हैं।
एक बात स्पष्ट कर देता हूं, किसी के मन में ये संशय हो कि चुनाव के परिणामों के बाद नीतीश बाबू को फिर से भाजपा एनडीए में लेगी, तो मैं BIHAR की जनता को स्पष्ट कह देना चाहता हूं और लल्लन बाबू को भी स्पष्ट कहना चाहता हूं, आप लोगों के लिए भाजपा के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो चुके हैं।
एनडीए छोड़ने के बाद NITISH KUMAR फिर से लालू प्रसाद यादव के बेटे TEJASHVI YADAV के साथ मिल जाते हैं। आरजेडी, कांग्रेस और लेफ्ट के साथ मिलकर एक बार फिर NITISH KUMAR सरकार बना लेते हैं। एक बार फिर NITISH KUMAR BIHAR के सीएम बन गए और TEJASHVI YADAV को डिप्टी सीएम बनाया गया। इस बार लगा कि शायद NITISH KUMAR अब एनडीए में नहीं जाएंगे। NITISH KUMAR ने बीजेपी और नरेंद्र मोदी के खिलाफ विपक्ष को एकजुट करने की कवायद शुरू कर दी।
साल 2023 के लास्ट में आते आते इंडिया नाम से कांग्रेस और बाकी गैर एनडीए पार्टियों का गठबंधन बना। इस गठबंधन को बनाने में NITISH KUMAR ने ही अहम भूमिका निभाई। लग रहा था कि इस बार बीजेपी के खिलाफ एक मजबूत गठबंधन तैयार हो रहा है, लेकिन दिसंबर 2023 आते आते संकेत मिलने लगते हैं कि NITISH KUMAR गठबंधन को धोखा देने में है। ऐसी बातें भी आने लगी कि NITISH KUMAR इंडिया गठबंधन में बड़ा पद चाहते थे, यानी खुद को गठबंधन के प्रधानमंत्री उम्मीदवार की तरह घोषित करवाना चाहते थे। कहा यह भी जा रहा है कि ये बहाने थे NITISH KUMAR के गठबंधन छोड़ने के, वो एनडीए में जाने का मन पहले से ही बना चुके थे। कुल मिलाकर इन सब कारणों को आगे करके उन्होंने महागठबंधन छोड़ दिया और फिर आ गए बीजेपी के गठबंधन के साथ। मतलब एक बार फिर से उन्होंने पलटी मार ली। नीतीश की अवसर देखकर अपनों को दगा देने की आदत पुरानी है, इतनी पुरानी है कि राजनीति के जिन बड़े बरगदों की छांव में पलकर सत्ता की कुर्सी तक पहुंचे, उनकी ही जड़ काट डाली। जिसने उंगली पकड़कर राजनीति में आगे बढ़ाया, उस कर्पूरी ठाकुर और जॉर्ज फर्नांडिस को भी नीतीश ने नहीं छोड़ा। जॉर्ज फर्नांडिस ने भी अपने एक पत्र में ये बात कही थी कि साल 2009 में जॉर्ज फर्नांडिस ने अपने समाजवादी सहयोगी रहे कुमार औरंगबड़कर को एक पत्र लिखा और इसमें वो कहते हैं कि तुमने NITISH KUMAR के बारे में जो कहा था वो सच है, मैं उसको लेकर आया था लेकिन वो मुझे साइडलाइन होते हुए देखता रहा। खराब सेहत का हवाला देते हुए नीतीश ने जॉर्ज फर्नांडिस को साल 2009 में लोकसभा चुनावों में टिकट भी नहीं दिया। जॉर्ज ने मुजफ्फरपुर से निर्दलीय चुनाव लड़ा लेकिन हार गए और इस तरह नीतीश ने अपने राजनीतिक गुरु को ही हमेशा के लिए साइडलाइन कर दिया। हालांकि बाद में NITISH KUMAR ने जॉर्ज फर्नांडिस को राज्यसभा भिजवा दिया था। नीतीश ने शरद यादव के साथ भी ऐसा ही किया। जॉर्ज फर्नांडिस के बाद शरद यादव ही वो नेता थे जो कभी JDU का चेहरा माने जाते थे, लेकिन शरद यादव का अंतिम समय अकेलेपन में बीतता है। साल 2003 में शरद यादव ने अपनी पार्टी का विलय JDU में कर दिया था और तब से लेकर साल 2016 तक शरद यादव पार्टी के अध्यक्ष रहते हैं, यानी JDU के अध्यक्ष रहते हैं। जॉर्ज फर्नांडिस की राजनीति खत्म होने के बाद नीतीश से इतर शरद यादव ही पार्टी के प्रमुख नेता थे। बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक नीतीश और शरद यादव के बीच खटास साल 2013 से शुरू होती है, जब भाजपा ने मोदी को पीएम कैंडिडेट घोषित कर दिया तो नीतीश ने एनडीए से नाता तोड़ लिया। शरद यादव एनडीए का साथ छोड़ने के पक्ष में नहीं थे, लेकिन नीतीश नहीं माने। जब साल 2017 में NITISH KUMAR पलटी मारकर एनडीए में जाना चाह रहे थे तो शरद यादव उसके भी खिलाफ थे। नीतीश ने शरद यादव के साथ अली अनवर को भी पार्टी से निकाल दिया और इसी के साथ दोनों नेताओं की राज्यसभा सदस्यता भी रद्द हो गई। NITISH KUMAR साल 2024 तक पिछले 19 साल में 9 बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ले चुके हैं। अवसर देखकर दोस्त को दुश्मन बनाने और दुश्मन को दोस्त बनाने में वे माहिर हैं। अब याद कीजिए नीतीश की उन समाजवादी, धर्मनिरपेक्षतावाद की और नैतिकता वाली बातों को।
हमने सिद्धांत की राजनीति की है, हमने कुर्सी की परवाह नहीं की। जब हमारे सामने प्रश्न आया कि क्या हम समझौता करें, हमने समझौता करना पसंद नहीं किया, हम आगे बढ़ रहे हैं। जो भी मुसीबत हो, इस मुल्क को मजबूत करना है।
याद कीजिए साल 2009 की लुधियाना वाली मीटिंग को, जिसमें नरेंद्र मोदी के साथ एक फोटो आ जाने से भी NITISH KUMAR बचा करते थे, क्योंकि वे खुद को धर्मनिरपेक्षतावाद का ध्वजवाहक कहते थे, सेकुलरों के सेनापति बना करते थे। वहीं नीतीश उन्हीं मोदी की गोद में जाकर लेट जाते हैं, एक नहीं कई बार लेटते हैं। ऐसी नैतिकता और ऐसे सिद्धांत हों तो फिर अवसरवादिता क्या है, फिर धूर्तता क्या है, फिर झूठ क्या है? क्या नीतीश जैसे नेताओं ने समाजवाद और धर्मनिरपेक्षतावाद का चोला ओढ़ इस विचार से जुड़े लोगों को धोखा नहीं दिया? कहां नीतीश आडवाणी की रथ यात्रा रोकने और आडवाणी को जेल में डालने का क्रेडिट लेना चाहते थे? कहां नीतीश मोदी के बारे में कहते थे कि एक आदमी ने पूरी पार्टी को हाईजैक कर लिया है? कहां मोदी और अपने वैचारिक मतभेदों पर नीतीश कहा करते थे कि यह एक विचारधारा की लड़ाई है, यह देश सेकुलर है और सेकुलर रहेगा, कुछ लोगों को यह पता होना चाहिए। कहां आज वही नीतीश आदरणीय मोदी जी पर आ गए। कपड़ों की तरह विचारधारा बदलने वालों पर गजानन मुक्तिबोध की कविता याद आती है। ओ मेरे आदर्शवादी मन, ओ मेरे सिद्धांतवादी मन, अब तक क्या किया, जीवन क्या जिया। बहरहाल NITISH KUMAR और उनके छद्म सेकुलरिज्म पर बनाया ये एपिसोड आपको कैसा लगा? अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर आप चैनल सब्सक्राइब कर देंगे तो हमें बड़ी मदद मिलेगी।